सच, बड़ा सच और सम्पूर्ण सच। बच्चा सच के अधिक निकट होता है। वो जैसा देखता है वैसा ही बोल देता है। इसका अर्थ ये है कि सच बोलना मानव की स्वाभाविक वृत्ति हुई, झूठ बोलना उसकी बनावटी वृत्ति है। जब हम सड़क चलते किसी से पूछते हैं कि भाई क्या वजह है, तो शायद ही कोई होता होगा जो अपनी घड़ी देखकर उत्तर में झूठ बोलता होगा। सिद्ध है कि सच बोलने का मतलब हुआ वस्तुपरक होना, जबकि झूठ बोलने का मतलब होता है व्यक्तिपरक होना, स्वयं परक होना। झूठ बोलने वाला व्यक्ति अपना मतलब निकालने के लिए दूसरों को धोखा देता है। झूठ बोलने वाले बच्चे की पिटाई इसलिए की जाती है कि वह पीटने वाले का विश्वास तोड़ देता है। सच बोलने को नैतिकता के साथ इसलिए जोड़ दिया गया है कि उससे परिवार और समाज के सदस्यों में परस्पर सामंजस्य की स्थिति बनी रहती है। झूठ बोलने से विश्वास हट जाता है। इस बात से संबंधित गडरिये और भेड़िए की शिक्षाप्रद कहानी सबने सुनी पड़ी होगी। यदि पति पत्नी एक दूसरे से झूठ बोलेंगे तो उनके मन में एक दूसरे के प्रति भिन्न भिन्न प्रकार की शंकाएं और संदेह जन्म लेंगे ही। यदि आप अपने बच्चों से झूठ बोलेंगे तो बदले में वे भी उसी तरह का व्यवहार करना सीखेंगे। व्यापारी लोग कई बार अपने ग्राहकों से झूठ बोलकर अपना काम निकाल लेते हैं, लेकिन किसी भी झूठ का लाभ अस्थायी ही होता है, क्योंकि धोखा खाने वाले लोग स्वयं तो सतर्क हो ही जाते हैं, वे अन्यों को भी वस्तु स्थिति से अवगत कराते रहते हैं, जिससे झूठ बोलने वाले की असलियत धीरे धीरे सबके सामने खुल जाती है और आगे चलकर उसकी बात में कोई वजन नहीं रह जाता। कहते हैं कि एक झूठ को छिपाने के लिए झूठा व्यक्ति सौ झूठों का सहारा लेता है और इस प्रकार वो जाल में स्वयं फंसता चला जाता है, जबकि सदा सच बोलने वाले को कभी भय नहीं रहता कि उसकी पोल खुल जाएगी। इसलिए सदा सच बोलने वाले व्यक्ति में गजब की नैतिक शक्ति होती है। ऐसे व्यक्ति को कोई बात केवल एक बार बोलने की आदत और ज़रूरत होती है, जबकि झूठा व्यक्ति न तो कस्में खाकर भी अपनी बात पर किसी को विश्वास दिला पाता है और न स्वयं किसी की बात पर जल्दी विश्वास कर पाता है। उसे सारा संसार झूठा लगता है। वो सत्य ही परमेश्वर है जैसी सूक्तियों को बहुत हल्के ढंग से लेता है और गीता पर हाथ रखकर ये कहने के बाद भी कि जो कुछ कहूँगा सच कहूँगा, सच के सिवा कुछ नहीं कहूँगा, झूठी गवाही दे देता है। झूठ की कमाई पर जिंदा रहने वाला आदमी कितनी कम कीमत पर बिक सकता है, इसका अंदाज़ा कोई भी लगा सकता है।
अभी तक सच के सामान्य और सर्वत्र प्रचलित अर्थ की बात की गई। अब उसका बड़ा रूप देखें। हमें समझाया गया है कि यदि कोई व्यभिचारी किसी अबला का पीछा कर रहा है और अबला उसकी आंखों से ओझल हो गई है, जिसका ठौर ठिकाना आपको पता है, और यदि व्यभिचारी आपसे उसके बारे में पूछता है कि वो कहाँ है, तो आप व्यभिचारी से झूठ बोलकर उसे गलत रास्ता बता दीजिए। ऐसे झूठ को बड़े सच के अंतर्गत रखा जाता है, क्योंकि उससे आप सत्य की रक्षा करते हैं। ऐसा झूठ बोलने और स्वार्थ साधन के लिए झूठ बोलने में बड़ा अंतर है। जब आदमी बड़े हित के लिए स्वार्थ छोड़कर दूसरों के भले के लिए या किसी महान कार्य या उद्देश्य के लिए झूठ बोलता है, तो उसे व्यक्तिगत झूठ लेकिन सामाजिक सच यानी बड़ा सच कहा जाता है। अब और भी बड़े अर्थात सम्पूर्ण सच की बात करें। सम्पूर्ण सच कोई भी आदमी देख या जान नहीं सकता। आदमी किसी भी वस्तु का केवल वही भाग देख सकता है जो उसकी आंखों की ओर होता है, पीछे की ओर का भाग उसे दिखाई नहीं पड़ता। जाहिर है कि सम्पूर्ण सच का ज्ञान आदमी की क्षमताओं से ऊपर की चीज़ है, लेकिन एक सच्चा आदमी अधूरे सच को जानकर भी अपना इरादा हमेशा सच्चा रख सकता है। वो उतने के लिए सदा ईमानदार रह सकता है जितना उसे दिखाई देता है, और उतने से ही उसकी जीत निश्चित रहती है। सत्यमेव जयते, इसका दार्शनिक ढंग का कारण यह है कि सच और परमेश्वर सर्वत्र विद्यमान कहे जाते हैं। सच के सहारे जब इतनी बड़ी चीज पाई जा सकती है तो वो निश्चित रूप से स्थायी लाभ का सौदा है। वो सिर्फ बच्चों को सिखाकर खत्म कर दी जाने वाली चीज नहीं है, बल्कि आदमी को आसमान की ऊंचाई तक ले जाने वाला जीवन व्यापी अभ्यास है। एक मामूली सी लेकिन चिंतन मनन करने योग्य बात है कि हमेशा के लिए सच के आदर्श राजा हरिश्चंद्र, युधिष्ठिर और गांधी जी जब पैदा हुए थे तब वे भी सिर्फ सामान्य बच्चों के समान थे।
डॉक्टर रमेश चंद्र महरोत्रा की पुस्तक सच बड़ा सच सम्पूर्ण सच का ऑडियो रूपांतरण arpaa radio के लिए।